नमस्कार, मैं Hemant Baghel आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल में। छत्तीसगढ़ी भाषा और साहित्य से cgpsc की परीक्षाओं में बार बार पूछे जाने वाले प्रश्नों पर आज हम डिस्कस करने वाले हैं। आप में से बहुत सारे बच्चों ने मुझे कमेंट करके बोला था कि इस टॉपिक पर भी एक वीडियो बनाइए, तो आज हम लोग देखेंगे cgpsc की पिछली परीक्षाओं में जितने भी छत्तीसगढ़ी भाषा साहित्य से संबंधित जो भी प्रश्न पूछे गए थे उनको। इसके अलावा कई सारे प्रश्न मैंने अपने तरफ से भी ऐड किया है जो मुझे लगा कि पूछा जा सकता है। तो आप लोग वीडियो को आखिर तक देखिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपसे कितने क्वेश्चन सॉल्व हुए हैं। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ मैंने लिया है, हिंदी कवि पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी किस जिले से संबंधित है? तो ये वाला क्वेश्चन भी जो है मुझे लगभग दो से चार बार दिखा, लगभग दो तीन बार दिखा ये क्वेश्चन। तो cgpsc ने दो तीन बार अलग अलग परीक्षाओं में ये क्वेश्चन पूछा है। हिंदी कवि, देखो ये जो कवि है पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी, ये मुख्यतः हिंदी भाषा के कवि हैं। पहला चीज आप लोग ये ध्यान रखिएगा, हिंदी भाषा के कवि हैं। तो इनका संबंध किस जिले से है? तो ये राजनांदगांव जिले से संबंधित है, ध्यान रखेंगे। राजनांदगांव जिले में एक स्थान है खैरागढ़। खैरागढ़ वही जहां पर इंदिरा कला संगीत विश्वविद्यालय है, तो वही खैरागढ़ में इनका जन्म हुआ था। तो एक क्वेश्चन ये भी पूछा गया था, आ, मतलब कि इनका जन्म कहाँ हुआ था और वहाँ पर जो है ऑप्शन खैरागढ़ दिया था। तो खैरागढ़ में यहाँ मतलब खैरागढ़ में इनका जन्म हुआ था। चूंकि खैरागढ़ जो है राजनांदगांव जिले में आता है, तो जिला पूछा जाए तो राजनांदगांव, स्थान पूछा जाए तो खैरागढ़। और ये हिंदी भाषा के लेखक थे, कवि थे पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पूजा के फूल किसकी रचना है? पूजा के फूल, तो ये क्वेश्चन भी काफी बार पूछा गया है और ये मेंस में भी पूछा गया है। cgpsc का जो मेंस होता है ना, तो वहां पर छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ी भाषा साहित्य से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो उसमें ना इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो पूजा के फूल यह किसकी रचना है यह आपको बताना है। तो मुकुटधर पांडे यहाँ पर ऑप्शन दिया था, आंसर दिया था मुकुटधर पांडे। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, छत्तीसगढ़ी दान लीला किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये क्वेश्चन भी काफी बार पूछा गया, बहुत बार रिपीट हुआ है। छत्तीसगढ़ी दान लीला किसके द्वारा लिखी गई है? तो पंडित सुंदरलाल शर्मा जी द्वारा लिखी गई है। और ये जो छत्तीसगढ़ी दान लीला है ना, ये श्री कृष्ण जी की कथा पर आधारित है और ये श्रृंगार रस से ओतप्रोत है। तो ये आप ध्यान में रखेंगे। पंडित सुंदरलाल शर्मा जी, जिनको छत्तीसगढ़ का गांधी भी कहा जाता है, तो इनके द्वारा छत्तीसगढ़ी दान लीला लिखा गया है। कई बार जो है खाली दान लीला भी बोला जाता है और कभी कभी छत्तीसगढ़ी दान लीला, तो काफी बार पूछा गया है ये वाला क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, कवि दलराम राव किस राज्य से संबंधित थे? तो देखो जो कवि दलराम राव है ना, ये मध्यकालीन मध्यकाल से संबंधित हैं कवि दलराम राव? तो ये जो है खैरागढ़ से संबंधित है। देखो, खैरागढ़ पहले एक राज्य हुआ करता था, तो खैरागढ़ राज्य में उस समय शासन कर रहे थे लक्ष्मी निधि राव, लक्ष्मी निधि राय। तो लक्ष्मी निधि राय के दरबार में दरबारी कवि थे कवि दलराम राव, और कवि दलराम राव वह व्यक्ति हैं जिन्होंने पहली बार साहित्य में छत्तीसगढ़ी भाषा और इस क्षेत्र के लिए छत्तीसगढ़ शब्द का प्रयोग किया था। इन्होंने अपने राजा जिन्होंने इनको आश्रय दिया था लक्ष्मी निधि राय, जो कि खैरागढ़ के राजा थे, तो उनके लिए एक कविता लिखी थी छत्तीसगढ़ी भाषा में और उसमें इस क्षेत्र को छत्तीसगढ़ कहा है। तो ध्यान रखेंगे, कई बार ये चीज पूछा गया है कि छत्तीसगढ़ी भाषा और इस क्षेत्र के लिए छत्तीसगढ़ सबसे पहले किस कवि ने प्रयोग किया है, तो कवि दलराम राव ने। तो काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है, खैरागढ़ से इनका संबंध रहा है। अगला क्वेश्चन है, हिंदी काव्य में छायावाद का जनक कौन है? तो ये क्वेश्चन भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है। तो हिंदी काव्य में देखो, छत्तीसगढ़ ही नहीं बोल रहा है, छत्तीसगढ़ के लिए भी नहीं बोल रहा है, हिंदी काव्य, जो हिंदी काव्य जगत है ना, पूरे संसार में जहां भी हिंदी बोला जाता है, हमारे भारत के अलावा और भी बाहर भी बोला जाता है ना, भारतीय काफी जगह पर हैं, तो संपूर्ण हिंदी काव्य में छायावाद का जनक कौन है? तो देखो, संपूर्ण हिंदी काव्य में छायावाद का जो जनक है ना, वो हमारे छत्तीसगढ़ से संबंधित हैं, ध्यान रखेंगे। कौन है वो? मुकुटधर पांडे। मुकुटधर पांडे जो कि जिन्होंने, जिनकी एक रचना है कुर्री के प्रति, कुर्री के प्रति, ये जो कुर्री के प्रति है हिंदी की प्रथम छायावाद रचना माना जाता है, ध्यान रखेंगे। हिंदी भाषा की प्रथम छायावाद की रचना कुर्री के प्रति, ये भी काफी बार पूछा गया है। और किसने की थी? मुकुटधर पांडे। मुकुटधर पांडे, लोचन प्रसाद पांडे और बंसीधर पांडे, ये लोग तीनों भाई थे, ध्यान रखेंगे। मुकुटधर पांडे, लोचन प्रसाद पांडे और बंसीधर पांडे, सबके नाम के आगे आप पंडित लगाओगे। इनका जन्म जांजगीर चांपा जिले के बालपुर नामक ग्राम में हुआ था, ये चीज भी पूछा गया है। पंडित सुंदरलाल शर्मा, ये तो पता ही है आप सबको, छत्तीसगढ़ी दान लीला के रचनाकार, छत्तीसगढ़ के गांधी। अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ की कौन सी लोक गाथा माता सीता और लक्ष्मण जी से संबंधित है? तो ये क्वेश्चन भी काफी बार रिपीट हुआ है। तो देखो, माता सीता प्रभु श्री रामचंद्र जी की अर्धांगिनी और इनके जो देवर थे लक्ष्मण जी, तो इन दोनों से संबंधित कौन सी गाथा हमारे छत्तीसगढ़ में प्रचलित है? तो ये है फूल बासन की गाथा। फूल बासन की गाथा, देखो फूल बासन की गाथा में क्या है कि जो माता सीता है उनको कोई फूल बड़ा पसंद आता है और वो लक्ष्मण जी से कहती हैं कि आप जो है मेरे लिए वो फूल लेकर के आओ। और जो लक्ष्मण जी थे वो अपनी जो भाभी थी माता सीता, उनको अपनी माता समान मानते थे और उनकी आज्ञा का पालन वो करते थे और बड़ी मुश्किलों से उस फूल को माता सीता के लिए लेकर के आते हैं। तो ये गाथा जो है कहाँ मिलती है? फूल वासन की गाथा में। वहीं पंडवानी की अगर मैं बात करूं तो ये जो है द्रौपदी, जो पांडवों की वाइफ थी ना द्रौपदी, तो जो द्रौपदी है उसकी तीजा, वो जो है तीजा में अपने घर जाती है और घर जाने के लिए भीम से कहती है। तो ये जो कहानी है तीजा, मतलब कि द्रौपदी द्वारा जो तीजा मनाया जाता है उससे रिलेटेड है पंडवानी। और हमारे छत्तीसगढ़ में पंडवानी की सर्वप्रमुख गायिका कौन है? तीजन बाई जी। पंडवानी पांडवों की कथा से संबंधित है। और पंडवानी में ना सबल सिंह चौहान, ये नाम आप लोग याद रखेंगे, सबल सिंह चौहान, इन्होंने छत्तीसगढ़ी में महाभारत लिखा। और सबल सिंह चौहान ने जो छत्तीसगढ़ी महाभारत है उसमें जो भी दोहे चौपाई लिखे उन्हीं को पंडवानी में गाया जाता है। तो ये भी आप लोग ध्यान में रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, विनोद कुमार शुक्ल ने निम्नलिखित उपन्यास लिखे। देखो विनोद कुमार शुक्ल जी की जितनी भी रचनाएं हैं आप लोग याद रखिएगा, क्योंकि इनके उपन्यास अक्सर पूछे जाते हैं। नौकर की कमीज कई बार पूछा जा चुका है, नौकर की कमीज ध्यान रखेंगे, इसको काफी पूछा गया है नौकर की कमीज को, तो इनकी रचना है नौकर की कमीज। दूसरा दीवार में एक खिड़की रहती थी, ये भी काफी बार पूछा गया है, खिलेगा तो देखेंगे। ये तीनों जो है किनकी रचना है? विनोद कुमार शुक्ल जी की। एक तीन चार। इनके अलावा ना लगभग जय हिंद, लगभग जय हिंद ये भी विनोद कुमार शुक्ल की रचना है। वह आदमी चला गया, वह आदमी चला गया, ये एक और रचना है, ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पर एक तीन चार आपका आंसर हो जाएगा। एक तीन चार कहाँ पर है? ये ऑप्शन ब आपका उत्तर होगा, एक तीन चार। अच्छा, ये जो सच्चा सरदार है ये किसकी रचना है? सच्चा सरदार पंडित सुंदरलाल शर्मा जी की रचना है। देखिए यहाँ पर मैं जितनी भी बातें बोल रहा हूँ, जो भी शब्द बोल रहा हूँ, सब इंपॉर्टेंट है। सच्चा सरदार पंडित सुंदरलाल शर्मा जी की रचना है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। छत्तीसगढ़ी बोली का प्रथम व्याकरण हीरालाल काव्योपाध्याय ने लिखा था, इसे किसने प्रकाशित करवाया था? तो ये भी काफ़ी बार पूछा गया है कि हमारे छत्तीसगढ़ी बोली का प्रथम व्याकरण किसने लिखा है, तो हीरालाल काव्योपाध्याय जी ने लिखा है, काफ़ी बार पूछा गया है। और इनको छत्तीसगढ़ का व्याकरणाचार्य भी बोला जाता है, ये भी काफ़ी बार पूछा गया है। छत्तीसगढ़ का पाणिनि भी इन्हीं को बोला जाता है, छत्तीसगढ़ का पाणिनि, छत्तीसगढ़ का व्याकरणाचार्य और छत्तीसगढ़ी बोली के प्रथम व्याकरण ग्रंथ की रचना किसको बोल श्रेय दिया जाता है, तो हीरालाल काव्योपाध्याय जी की को। तो इनके द्वारा जो व्याकरण लिखा गया था छत्तीसगढ़ी बोली का प्रथम व्याकरण, तो उसको प्रकाशित करने का श्रेय किसको जाता है, तो हीरालाल काव्योपाध्याय इन्होंने खुद ने नहीं किया था, ध्यान रखेंगे। किसने प्रकाशित करवाया था, तो जॉर्ज ग्रियर्सन ने। जॉर्ज ग्रियर्सन जिसने भारत के विभिन्न भाषाओं का अध्ययन किया था। भारत का भाषा शास्त्रीय अध्ययन इन्होंने किया था और उसमें छत्तीसगढ़ी भाषा एवं बोली का भी इन्होंने काफ़ी अध्ययन किया था। तो सन उन्नीस सौ नब्बे में, सन 1990 में जॉर्ज ग्रियर्सन इन्होंने जो है हीरालाल काव्योपाध्याय द्वारा छत्तीसगढ़ी बोली का जो व्याकरण लिखा गया था उसका अंग्रेजी में अनुवाद करवाकर एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के माध्यम से प्रकाशित करवाया था। ध्यान रखेंगे, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल, इसकी स्थापना किसने की थी आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैंने इतिहास में ये चीज़ आपको पढ़ाया हुआ है। तो एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के माध्यम से हीरालाल काव्योपाध्याय जी के छत्तीसगढ़ी बोली के व्याकरण को प्रकाशित करवाया गया। कब? तो उन अठारह सौ नब्बे में, अठारह सौ नब्बे में इसको प्रकाशित करवाया गया था। और इनकी जो मृत्यु है हीरालाल काव्योपाध्याय जी की अठारह सौ नब्बे में ही हुई थी। उसी वर्ष ये जो जॉर्ज ग्रियर्सन है इन्होंने इनकी रचना को प्रकाशित करवाया था, ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन। अच्छा, ये जो हीरालाल काव्योपाध्याय है ना, इनका जन्म रायपुर में हुआ था, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे, पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, महाकवि कालिदास जी की रचना मेघदूत का छत्तीसगढ़ी में किसने अनुवाद किया था? ये भी काफी बार पूछा गया है। मुकुटधर पांडे जी ने इसका आ, हाँ, मुकुटधर पांडे जी ने इसका छत्तीसगढ़ी में अनुवाद किया है, ध्यान रखेंगे। मुकुटधर पांडे महाकवि कालिदास जी की रचना मेघदूत का छत्तीसगढ़ी में अनुवाद तो किसने करवाया है? मुकुटधर पांडे। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न खंड काव्यों को उनके रचनाकारों से सुमेलित कीजिए। तो नीचे जो है खंड काव्य दिए हुए हैं, तो इनको इनके रचनाकारों से सुमेलित करना है। पहला दिया है नागलीला। तो देखो जो नागलीला है इसके रचनाकार हैं गोविंद राम विट्ठल, गोविंद राम विट्ठल नागलीला के रचनाकार गोविंद राम विट्ठल। सीता की अग्नि परीक्षा, सीता की अग्नि परीक्षा कपिलनाथ मिश्र द्वारा ही लिखा गया है। उसके बाद दिया है सुकवा, सुकवा के रचनाकार हैं बृजलाल शुक्ल, बृजलाल शुक्ल। उसके बाद महादेव की बिहाव, ये गया प्रसाद बिसरिया द्वारा लिखा गया है, गया प्रसाद बिसरिया। तो इस तरह से चीजें पूछी जाती है, आप लोग ध्यान रखेंगे। तो इसका क्या आंसर हो जाएगा? चार दो एक तीन, चार दो एक तीन, ये आपका आंसर हो जाएगा। चार दो एक तीन, चार दो एक तीन, चार दो एक तीन, ये आपका द आंसर हो जाएगा। अच्छा, हमारे यहाँ ना टोटल पांच खंड काव्य हैं छत्तीसगढ़ी में, टोटल पांच खंड काव्य हैं। तो यहाँ तो चार हो गया, पांचवा याद रखेंगे छत्तीसगढ़ी दान लीला, छत्तीसगढ़ी जा छत्तीसगढ़ी दान लीला, जिसके रचनाकार कौन है? पंडित सुंदरलाल शर्मा, जो कि श्रृंगार रस से ओतप्रोत है। तो ध्यान रखना इसको भी। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन सी रचना वेरियर एल्विन द्वारा लिखित नहीं है? तो देखो ये क्वेश्चन भी काफी बार पूछा जा चुका है। वेरियर एल्विन ने ना चार पुस्तकें लिखी थी। एक तो है आपका द गौर, एक मिनट, हाँ, तो एक है द गौर, द गौर इन्होंने लिखा है। उसके बाद द बैगाज, द बैगा, उसके बाद है द अगरिया, द अगरिया, उसके बाद है the Muria and their Ghotul, the Muria and their Ghotul. ये जो द बिरहोर है ये एस सी रॉय ने लिखा है। किसने? एस सी रॉय ने लिखा है। तो ये चार रचनाएं the Gaur, the Baiga, the Agariya और the Muria and their Ghotul, ये चारों रचनाएं वेरियर एल्विन द्वारा लिखी गई है। वेरियर एल्विन ने हमारे छत्तीसगढ़ के जनजातियों का अध्ययन किया है। उसने जो है गोंड जनजाति का, माड़िया जनजाति का, भुजमाड़िया, उसके बाद बैगा, अगरिया, इन सब के ऊपर काफ़ी रिसर्च किया है। और ये जो मुड़िया एंड देयर घोटुल है ये वेरियर एल्विन की सबसे प्रसिद्ध पुस्तक है। और इस पुस्तक में ना मुड़िया और मुड़िया जनजाति में प्रचलित घोटुल प्रथा का काफ़ी मतलब प्रकाश डाला गया है। और इस पुस्तक के प्रकाशन के पश्चात बस्तर में मुरिया जनजाति में प्रचलित घोटुल ये जो है दुनिया भर में फेमस हो गया। तो एक दो तीन पाँच आपका आंसर होगा, एक दो तीन पाँच द। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। माधवराव सप्रे निम्न समाचार पत्रों के संपादक थे। तो माधवराव सप्रे जी हमारे छत्तीसगढ़ के पहले समाचार पत्र के संपादक होने का गौरव इनको प्राप्त है। तो छत्तीसगढ़ मित्र सन उन्नीस सौ में इन्होंने प्रकाशित किया था पेंड्रा रोड से, जो कि मासिक था और ये तीन वर्ष चला था। उसके बाद हिंद केसरी, ये इनकी रचना है। कौन कौन सी? छत्तीसगढ़ मित्र और हिंद केसरी, ये दोनों जो है माधवराव सप्रे द्वारा संपादित समाचार पत्र थे। ये जो केसरी है ये अपने बाल गंगाधर तिलक जी द्वारा प्रकाशित होता था। केसरी किस भाषा में? तो मराठी भाषा में ये प्रकाशित होता था केसरी। और इसी केसरी जो कि मराठी भाषा में प्रकाशित होता था उसका हिंदी रूपांतरण होता था हिंद केसरी, जो कि माधवराव सप्रे जी द्वारा निकाला जाता था, ध्यान रखेंगे। और ये जो प्रजा हितैषी है ये हमारे छत्तीसगढ़ राज्य का प्रथम पंजीकृत समाचार पत्र था, ध्यान रखेंगे, पंजीकृत, प्रकाशित नहीं हो सका था ये, भगवान दीप नाम के व्यक्ति ने इसको पंजीकृत करवाया था। आ, सब कुछ हो चुका था, पंजीकृत हो चुका था, सब कुछ हुआ था, लेकिन किसी कारणवश ये जो समाचार पत्र है प्रकाशित नहीं हो पाया। ध्यान रखना इस चीज़ को, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी। छत्तीसगढ़ मित्र ये पंजीकृत हुआ और प्रकाशित भी हुआ। तो एक और तीन आपका यहाँ पर आंसर होगा, एक और तीन। अच्छा, जो केसरी किसकी रचना है? मैंने बताया बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक जी की एक और पत्रिका थी मराठा, जो कि अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित होती थी। और इन्हीं समाचार पत्रों के प्रकाशन के लिए केसरी, मराठा, इन समाचार पत्रों में जो बाल गंगाधर तिलक जी थे उन्होंने अंग्रेजी शासन का विरोध किया था।
और इसी कारण से उनको जो है जेल भी हुई थी, उनको मांडले जेल में रखा गया था ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, छत्तीसगढ़ी राज्य भाषा आयोग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो छत्तीसगढ़ी राज्य भाषा आयोग का मुख्यालय कहाँ पर है? आ, ये ना राजभाषा होना है, छत्तीसगढ़ राजभाषा, छत्तीसगढ़ राजभाषा आयोग का मुख्यालय कहाँ पर है? तो रायपुर में है, ध्यान रखेंगे रायपुर में है छत्तीसगढ़ी राजभाषा आयोग का मुख्यालय। देखो हमारा जो छत्तीसगढ़ी बोली है वो बोली है, लेकिन उसको जो है भाषा का दर्जा दिया जाने की बात कही जा रही है और उसको भाषा के रूप में मान्यता मिले और भारत का जो संविधान है उसमें जो भारतीय भाषाओं को शामिल किया गया है ना, तो उसमें छत्तीसगढ़ी को भी शामिल किया जाए। इसके प्रयास करने के लिए 28 नवंबर सन 2007 को ये जो छत्तीसगढ़ी राजभाषा आयोग इसको जो है पारित किया गया और प्रत्येक वर्ष 28 नवंबर को राजभाषा दिवस के रूप में मनाया जाता है, छत्तीसगढ़ी राजभाषा दिवस। छत्तीसगढ़ी राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष श्यामलाल चतुर्वेदी जी थे, ध्यान रखेंगे श्यामलाल चतुर्वेदी वही जिनकी रचना पर्रा भर लाई, जो कि अक्सर परीक्षाओं में पूछी जाती है, पर्रा भर लाई, बेटी के विदा, भोलवा भोला राम बनीस, ये सब किसकी रचना है? श्यामलाल चतुर्वेदी जी की, जो कि छत्तीसगढ़ी राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे। और मुख्यालय कहाँ पर है? रायपुर में है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मुक्तिबोध के नाम से कौन जाने जाते हैं? मुक्तिबोध, ये क्वेश्चन भी काफी बार पूछा गया है और बहुत ही सरल क्वेश्चन है। गजानन माधव मुक्तिबोध, ये जो है मुक्तिबोध के नाम से जाने जाते हैं। इनका संबंध राजनांदगांव से था। माधवराव सप्रे प्रथम समाचार पत्र, श्रीकांत वर्मा ये कवि थे बिलासपुर से, लोचन प्रसाद पांडे जो पांडे बंधु थे ना तीन, बालपुर में इनका जन्म हुआ था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन महाकाव्य नहीं है? तो यहाँ से तीन महाकाव्य हैं। तो देखो जो श्री राम कथा है, श्री राम कथा है ये महाकाव्य है, श्री राम कथा ये महाकाव्य है, कृष्ण कथा ये भी महाकाव्य है, श्री महाभारत कथा ये भी महाकाव्य है। जबकि दान लीला जो कि पंडित सुंदरलाल शर्मा जी द्वारा लिखा गया था ये एक खंड काव्य है, ध्यान रखेंगे ये क्या है, खंड काव्य। और ये तीनों महाकाव्य हैं और इन तीनों महाकाव्यों की रचना की थी प्रणयन, प्रणयन जी, प्रणयन जी। इनको किसी पेपर में ना ये भी पूछा गया था कि छत्तीसगढ़ में तीन महाकाव्यों के रचयिता कौन है, तो प्रणयन जी, प्रणयन जी ध्यान रखेंगे, इन्होंने तीन महाकाव्यों की रचना की थी। ये छत्तीसगढ़ी में है, ध्यान रखेंगे छत्तीसगढ़ी में है तीनों महाकाव्य, प्रणयन जी द्वारा इसकी रचना की गई थी। बाकी दान लीला ये अपने सुंदरलाल शर्मा जी द्वारा रचित खंड काव्य है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, दान लीला काव्य की मूल कथा कहाँ से ली गई है? देखो ये क्वेश्चन भी जो है पूछा गया है, तो ये आपके श्री कृष्ण चरित से लिया गया है, श्री कृष्ण चरित। वही पंडवानी से क्या लिया गया है, आ, मतलब पंडवानी जो महाभारत है उससे पंडवानी निकला हुआ है। तो दान लीला ये श्री कृष्ण चरित से संबंधित है। क्यों, कौन है इनके रचनाकार? तो पंडित सुंदरलाल शर्मा जी।
श्रृंगार रस से ओतप्रोत है। अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ का पाणिनि किन्हें कहा जाता है? तो हीरालाल काव्योपाध्याय जी को, जिन्होंने छत्तीसगढ़ी बोली का प्रथम व्याकरण ग्रंथ रचा था। इनको छत्तीसगढ़ का व्याकरणाचार्य भी बोला जाता है। और इनके द्वारा जो छत्तीसगढ़ी व्याकरण रचा गया था उसको किसने प्रकाशित करवाया? तो ग्रियर्सन ने, जॉर्ज ग्रियर्सन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, श्याम स्वप्न के रचनाकार कौन है? तो ये क्वेश्चन भी पूछा हुआ है, श्याम स्वप्न। तो देखिए श्याम स्वप्न के रचनाकार ये कौन है? तो जगन्नाथ प्रसाद भानु। जगन्नाथ प्रसाद भानु, जिनको कि छत्तीसगढ़ का छंद शास्त्री बोला जाता है, जगन्नाथ प्रसाद भानु को। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि कौन सा नाटक डॉक्टर खूबचंद बघेल द्वारा लिखा गया है? तो डॉक्टर खूबचंद बघेल द्वारा कौन से नाटक लिखे गए हैं ये आप लोगों को बताना है। तो देखो करम छड़हा इनकी रचना है, ऊंच नीच भी इनकी रचना है, जनरल सिंह भी इनकी रचना है, उसके बाद ये इनकी रचना नहीं है, बेटवा बिहाव भी इनकी रचना है, लेड़गा सुजान भी इनकी रचना, इनके द्वारा लिखे गए नाटक। तो चौथा छोड़ करके एक दो तीन पाँच छः, एक दो तीन पाँच छः आपका आंसर होगा, एक दो तीन पाँच छः, ये ऑप्शन ब आपका उत्तर हो जाएगा। ये जो साहूकार से छुटकारा, साहूकार से छुटकारा इसकी रचना की थी टिकेंद्र टिकहरिया ने। टिकेंद्र टिकहरिया, मैं लिख देता हूँ टिकेंद्र, ये भी इंपॉर्टेंट हो सकता है, पूछा जा सकता है, टी क हरिहा। तो इन्होंने जो है साहूकार से छुटकारा नामक नाटक की रचना की थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सुरही गैया किसके द्वारा लिखी गई कहानी है? तो काफी पूछा गया है ये क्वेश्चन भी, सुरही गैया तो ये एक कहानी है, ये किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये लिखा गया है आपका सीताराम मिश्र द्वारा, और इसको ना छत्तीसगढ़ी में लिखा गया पहला कहानी माना जाता है, सुरही गैया को छत्तीसगढ़ी में लिखा गया पहला कहानी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कपिलनाथ मिश्र की रचना है। तो कपिलनाथ मिश्र जी की रचना कौन सी है आपको बताना है, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है। खुसरा चिरही के बिहाव, खुसरा चिरही के बिहाव ये कपिलनाथ मिश्र जी की रचना है, ध्यान रखेंगे इसको, खुसरा चिरही के बिहाव। वही ये जो गवई के गीत, ये जो गवई के गीत है ना, ये किसने लिखा है? तो विमल पाठक ने, विमल कुमार पाठक ने गवई के गीत लिखा है। उसके बाद जो परेगा, परेमा है, परेमा, ये नंद किशोर तिवारी जी की रचना है। उसके बाद आवा, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है, आवा परदेसी राम वर्मा जी की रचना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, छेरछेरा किसके द्वारा लिखा गया उपन्यास है? तो छेरछेरा हमारे छत्तीसगढ़ का एक लोक पर्व है जो कि अभी कुछ दिन पहले मनाया गया ना, जनवरी में पौष पूर्णिमा को मनाया जाता है छेरछेरा। तो किसी ने जो है छेरछेरा पर उपन्यास लिखा है, तो कृष्ण कुमार शर्मा, कृष्ण कुमार शर्मा, इन्होंने छेरछेरा नामक उपन्यास की रचना की। लाला जगदलपुरी, इन्होंने ना बस्तर की जो हल्बी बोली की जो लोक कथाएं हैं ना उनका संकलन किया है, तो ये बस्तर क्षेत्र के साहित्यकार हैं। उसके बाद जो श्यामलाल चतुर्वेदी, इनकी रचना पर्रा भरलाई याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो देखते हैं, पहला दिया है गोपाल मिश्र रतनपुर के कवि थे। जी हाँ, बिल्कुल सही है। और ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि गोपाल मिश्र कहाँ के कवि हैं, तो रतनपुर के कवि हैं। किस राज्य के दरबार में रहा करते थे, तो रतनपुर के राज्य दरबार में रहा करते थे। काफ़ी बार ये पूछा गया है। गोपाल मिश्र को छत्तीसगढ़ का वाल्मीकि कहा जाता है। जी हाँ, बिल्कुल सही है, इनको छत्तीसगढ़ का वाल्मीकि कहा जाता है। उसके बाद बोल रहा है कलचुरी शासक राजसिंह के दरबारी कवि थे। जी हाँ, जो रतनपुर के कलचुरी शासक थे ना राजसिंह, उनके दरबारी कवि थे। खूब तमाशा गोपाल मिश्र की प्रसिद्ध रचना है। जी हाँ, बिल्कुल सही है, खूब तमाशा ये जो है इनकी प्रसिद्ध रचना है, जो कि इन्होंने राजसिंह कहते हैं कि राजसिंह को ना कोई बेटा नहीं था, तो इन्होंने जो है अपनी पत्नी का नियोग करवाया और उसके द्वारा इनको पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई। तो ये सारी जो कथा है खूब तमाशा में देखने को मिलती है। अच्छा, ये जो गोपाल मिश्र है ना, इनकी अन्य रचनाएं जो अक्सर पूछी जाती है, सुदामा चरित याद रखेंगे, भक्ति चिंतामणि, जैमिनी अश्वघोष, ये इनकी रचनाएं हैं। इनकी जो अंतिम रचना थी वो थी राम प्रताप। राम प्रताप जिसको कि ये पूरा नहीं कर सके, इनकी आका इनका जो है आकस्मिक देहावसान हो जाता है। आगे चल करके इनके पुत्र माखन मिश्र द्वारा राम प्रताप को पूरा किया जाता है। तो ध्यान रखेंगे, राम प्रताप अधूरी रह गई थी, पूछा जा सकता है। तो ये चारों कथन यहाँ पर सही है, तो एक दो तीन चार आपका आंसर हो जाएगा द। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, बाबू रेवाराम की कौन सी रचनाएं संस्कृत भाषा में लिखा गया है। तो देखो, जो बाबू रेवाराम जी है ना, इनसे संबंधित जो भी रचनाएं हैं उसको आप लोग अच्छे से याद रखिएगा, बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत पूछा गया है। तो देखो, जो सार रामायण है ये संस्कृत में लिखा गया है। उसके बाद गीत माधव ये भी संस्कृत में लिखा गया है, नर्मदाष्टक भी लिखा गया है। ये जो विक्रम विलास है ना, ये हिंदी में लिखा गया है। गंगा लहरी भी संस्कृत में लिखा गया है। इसके अलावा इनकी एक और रचना है जो संस्कृत में लिखा गया है, ब्राह्मण स्रोत। ब्राह्मण स्रोत। तो इनकी पांच रचनाएं सार रामायण, गीत माधव, नर्मदाष्टक और गंगा लहरी और ब्राह्मण स्रोत, ये पांचों जो हैं संस्कृत भाषा में लिखे गए हैं, ध्यान रखेंगे। तो यहाँ से चार को छोड़ करके एक दो तीन पाँच स आपका उत्तर हो जाएगा। जो विक्रम विलास है वो हिंदी में लिखा गया है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, बाबू रेवाराम जी की आ, हिंदी में लिखित काव्य रचना है। तो हिंदी में जो काव्य इन्होंने लिखा है उसको भी हम लोग देख लेते हैं। तो विक्रम विलास अभी मैंने बताया कि ये हिंदी में लिखा गया है, और काव्य रचना ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे, काव्य कविता वाला।
रामाश्वमो, रामाश्वमेघ ये भी है। उसके बाद रत्न परीक्षा भी एक हिंदी में लिखा गया काव्य है, माता के भजन, कृष्ण लीला, इसके अलावा एक और रचना है दोहावली। तो इनकी छह रचनाएं जो कि हिंदी में लिखित काव्य हैं, ध्यान रखिएगा, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। वहीं अगर हम लोग हिंदी गद्य की बात करें, हिंदी में लिखे गए गद्य, तो रतनपुर का इतिहास और लोक लावण्य ये हिंदी में लिखा गया गद्य है। तो यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच सभी सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। इतिहास समुच्चय, इतिहास समुच्चय किसकी रचना है? इतिहास समुच्चय, तो ये किसकी रचना है इतिहास समुच्चय? तो पंडित शिवदास, ये जो पंडित शिवदास शास्त्री हैं इनकी रचना है। पंडित शिवदास शास्त्री, पंडित शिवदास शास्त्री इनकी रचना है ये इतिहास समुच्चय, इतिहास समुच्चय। उसके बाद एक मिनट, हाँ ठीक है, इतिहास समुच्चय। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक मिनट, हाँ अगला क्वेश्चन देखते हैं। बाबू रेवाराम का कहाँ है, क्या कहाँ है? अच्छा, जन्म स्थान पूछ रहा है मेरे ख्याल से। हाँ, जन्म स्थान आपको बताना है कि बाबू रेवाराम जी का जन्म स्थान कहाँ है। तो देखो जो बाबू रेवाराम जी है ना, इनका जन्म हुआ था रतनपुर में। कहाँ हुआ था? रतनपुर में। तो आप लोग ध्यान रखिएगा इनका जन्म स्थल। देखिए हमारे छत्तीसगढ़ के जो साहित्यकार थे ना, उनके जन्म स्थल को भी पूछा जाता है। जैसे कि पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी खैरागढ़ में जन्म हुआ था। उसके बाद श्रीकांत वर्मा बिलासपुर से संबंधित हैं, पंडित सुंदरलाल शर्मा राजिम से संबंधित हैं, और जो पांडे बंधु हैं उनका जन्म बालपुर में हुआ था। तो ऐसे आप लोग ध्यान रखेंगे। तो जो बाबू रेवाराम है इनका जन्म रतनपुर में हुआ था, अर्थात बिलासपुर जिले में। अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ी के तीन महाकाव्यों के प्रणेता कौन है? तो पीछे मैंने बताया था आप लोगों को तीन महाकाव्यों के प्रणेता श्री प्रणयन जी, इनकी रचनाएं मैंने पीछे बताई है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रसिद्ध हिंदी कवि श्रीकांत वर्मा का गृह जिला कौन सा है? तो अभी मैंने बताया बिलासपुर। ये जो है आधुनिक समय के कवि थे, लेखक थे, तो प्रसिद्ध हिंदी कवि, और ये हिंदी के कवि थे, ध्यान रखेंगे। जैसे पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी हिंदी के कवि, वैसे ये भी हिंदी के कवि थे श्रीकांत वर्मा, बिलासपुर इनका गृह जिला था। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी रचना गजानन माधव मुक्तिबोध द्वारा लिखित रचना नहीं है? तो देखिए कौन सी रचना इनकी लिखित नहीं है, तो देख लेते हैं। चांद का मुंह टेढ़ा, ये इनकी रचना है, चांद का मुंह टेढ़ा। ये मेरे ख्याल से मैंने ना बचपन में शायद ये पढ़ा हुआ जैसे लग रहा है, नाम मुझे ध्यान आ रहा है। तो चांद का मुंह टेढ़ा एक साहित्यिक डायरी, ये भी इनकी रचना है। कामायनी एक पुनर्विचार, क्या लिखूं, क्या लिखूं ये पदुमलाल पुन्नालाल जी की रचना है। क्या लिखूं ये भी शायद ना हमारे आ, हिंदी के पुस्तक में था शायद, क्या लिखूं।
मुझे ध्यान आ रहा है। तो ये जो तीन रचनाएं, चांद का मुंह टेढ़ा, एक साहित्यिक डायरी, कामायनी एक पुनर्विचार, ये तीनों जो है गजानन माधव मुक्तिबोध जी से संबंधित है। अच्छा, ये जो कामायनी अगर मैं अलग कर दूं, कामायनी ये किसकी रचना है? तो जयशंकर प्रसाद जी की रचना है। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा? द, ये जो है इनकी रचना नहीं है, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी की रचना है। अगला क्वेश्चन है, सच्चा सरदार किसकी रचना है? पीछे शायद मैंने बताया ना, किसी क्वेश्चन में आया था शायद, सच्चा सरदार पंडित सुंदरलाल शर्मा जी की रचना है, सच्चा सरदार। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नौकर की कमीज किसकी रचना है? काफी बार पूछा गया ये क्वेश्चन, बहुत बहुत बार रिपीट हुआ है। विनोद कुमार शुक्ल, इनकी रचना है नौकर की कमीज, ध्यान रखना इसको। अगला क्वेश्चन देखते हैं, छत्तीसगढ़ के किस साहित्यकार को छंद शास्त्री के रूप में जाना जाता है? छंद शास्त्री, तो ये क्वेश्चन भी काफी बार पूछा जा चुका है। तो किसको छंद शास्त्री के रूप में जाना जाता है? तो जगन्नाथ प्रसाद भानु, जगन्नाथ प्रसाद भानु को छंद शास्त्री के रूप में जाना जाता है, ध्यान रखेंगे। वहीं जो मुकुटधर पांडे हैं ये अपने क्या हैं, छायावाद के जनक। अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ी रामायण के रचनाकार कौन है? छत्तीसगढ़ी रामायण तो ये लिखा है पंडित सुंदरलाल शर्मा जी ने। पंडित सुंदरलाल शर्मा ध्यान रखेंगे, छत्तीसगढ़ी रामायण, जिन्होंने छत्तीसगढ़ी दान लीला की भी रचना की थी। अगला क्वेश्चन है, किस साहित्यकार ने बस्तर के हल्बी भतरी लोक कथाओं का संकलन किया? तो लाला लाला जगदलपुरी जी, लाला जगदलपुरी जी, ये जो है छत्ती बस्तर क्षेत्र में जो हल्बी भतरी बोली में जो भी लोक कथाएं जो वहाँ के गांवों में देहातों में जो प्रचलित थी उनको संकलित किया लाला जगदलपुरी ने। और इन्होंने बस्तर का इतिहास एवं संस्कृति नामक एक पुस्तक भी लिखा है, तो ये भी आप लोग ध्यान में रखेंगे। और अभी शायद ना लाला जगदलपुरी जी के नाम से साहित्य के क्षेत्र में कोई पुरस्कार की घोषणा की गई है, ये छब्बीस जनवरी के आसपास शायद ये घोषणा हुआ है। केदारनाथ ठाकुर को ध्यान रखेंगे, केदारनाथ ठाकुर की रचना है बस्तर भूषण। भालचंद्र राव तैलंग, भालचंद्र राव तैलंग इन्होंने जो है छत्तीसगढ़ी बोली, हल्बी बोली, भतरी बोली, इनके ऊपर एक पुस्तक लिखा है, छत्तीसगढ़ी हल्बी भतरी बोलियों का वैज्ञानिक अध्ययन नाम से, भालचंद्र तैलंग। प्रवीर चंद्र भंजदेव बस्तर के जो काकतीय वंश हैं उनके अंतिम शासक थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सालवनो द्वीप, ये का आना था बीच में, माफी चाहूंगा छूट गया है यहाँ पर ना, का आना था, का। सालवनों का द्वीप किसकी रचना है? तो सालवनों का द्वीप गुलशेर अहमद खां सानी की रचना है। गुलशेर अहमद खां सानी, गुलशेर अहमद खां सानी की रचना है सालवनों का द्वीप। सालवनों का द्वीप किसको बोला जाता है? बस्तर क्षेत्र को, क्योंकि वहां पर उत्तम किस्म के साल मिलते हैं, तो उनको जो है आ, क्या कहते हैं, सालवनों का द्वीप कहा गया है, मतलब कि सालवनों का द्वीप इनकी एक रचना है और इसी कारण बस्तर को सालवनों का द्वीप भी बोला जाता है। हरिहर वैष्णव ये बस्तर क्षेत्र के एक साहित्यकार हैं। गजानन माधव मुक्तिबोध राजनांदगांव से संबंधित हैं। उसके बाद प्यारेलाल गुप्त, इन्होंने छत्तीसगढ़ का इतिहास, छत्तीसगढ़ी बोली, प्राचीन छत्तीसगढ़ी बोली, ये सब रचनाएं इनकी है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। छत्तीसगढ़ के राज्य गीत अरपा पैरी के धार के रचयिता कौन है? तो नरेंद्र देव वर्मा, डॉक्टर नरेंद्र देव वर्मा, ध्यान रखेंगे डॉक्टर नरेंद्र देव वर्मा। और इसको गाया कौन है? तो ममता चंद्राकर जी ने इसको गाया है। अरपा पैरी के धार आप लोगों ने सुना होगा, नहीं सुना है तो इसको जरूर सुनिएगा। हमारा जो छत्तीसगढ़ है ना, उसको पूरा इसमें बयां किया गया है, आप लोग सुनिएगा, बड़ा अच्छा गीत है। ममता चंद्रा जी, ममता चंद्राकर जी की आवाज़ में। लिखा कौन है? तो डॉक्टर नरेंद्र देव वर्मा जी ने। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पंडित सुंदरलाल शर्मा जी का जन्म स्थली है। तो पंडित सुंदरलाल शर्मा जी की जन्म स्थली है राजिम, राजिम। और राजिम में भी ना वहाँ पर एक गांव है चमसुर, गांव का नाम याद रखेंगे, कभी पूछा जा सकता है, चमसुर। ये राजिम के निकट ही है एक गांव चमसुर। तो ये जो है पंडित सुंदरलाल शर्मा जी की जन्म स्थली है, राजिम में चमसुर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, डॉक्टर निरुपमा राय की रचना कौन सी है? तो पतरेंगी डॉक्टर निरुपमा रॉय की रचना। और डॉक्टर निरुपमा रॉय हमारे छत्तीसगढ़ की पहली महिला कवयित्री हैं, ध्यान रखें पहली कवयित्री हैं और छत्तीसगढ़ी की भी ये पहली कवयित्री हैं। और ये जो पतरेंगी है ना, छत्तीसगढ़ी में लिखा गया है। इसके अलावा इनकी एक और रचना है बूंदों का सागर, बूंदों का सागर। इनको सोनाबाई भी बोला जाता है, निरुपमा रॉय को सोनाबाई भी बोला जाता है, ध्यान रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी काफ़ी पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है, बस्तर भूषण किसकी रचना है? तो ये जो है बस्तर भूषण, यहाँ पर ऑप्शन नहीं दिया है, माफ़ी चाहूँगा। बस्तर भूषण जो है केदारनाथ ठाकुर जी की रचना है, इनमें से कोई नहीं। केदारनाथ ठाकुर, केदारनाथ ठाकुर जी ने 1908 में बस्तर भूषण की रचना की थी। जो केदारनाथ ठाकुर है ना, वो मूलतः रायपुर के थे, उनका जो है पोस्टिंग बस्तर क्षेत्र में हुआ था, बस्तर रियासत में। तो वहाँ पर रह करके उनको जो भी अनुभव हुआ तो वो उन्होंने लिखा था बस्तर भूषण नाम से। तो केदारनाथ ठाकुर रायपुर से संबंधित थे, ध्यान रखेंगे, जो कि बस्तर में पोस्टेड थे, जन्म स्थल रायपुर था इनका। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसने छत्तीसगढ़ी भाषा में दुलरवा पत्रिका का प्रकाशन किया था? काफी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है। पंडित सुंदरलाल शर्मा जी ने दुलरवा पत्रिका का प्रकाशन किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, छत्तीसगढ़ी गीतों को सर्वाधिक लोकप्रिय करने का श्रेय किसको जाता है? ममता चंद्राकर, इन्होंने भी काफ़ी सारे छत्तीसगढ़ी लोकगीतों को गाया है। हरि ठाकुर ने भी काफ़ी सारी रचनाएं की है। तीजनबाई पंडवानी की गायिका है। ये जो लक्ष्मण मस्तूरिया है, इन्हीं को छत्तीसगढ़ी गीतों को सर्वाधिक लोकप्रिय करने का श्रेय जाता है? लक्ष्मण मस्तूरिया, ध्यान रखेंगे, लक्ष्मण मस्तूरिया जी को छत्तीसगढ़ी गीतों को सर्वाधिक लोकप्रिय करने का श्रेय दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, महानदी कुसुम किसकी उड़िया में लिखी रचनाएं हैं? महानदी और कुसुम, तो ये जो है ना लोचन प्रसाद पांडे, लोचन प्रसाद पांडे इनकी जो है उड़िया में लिखी गई रचना है। देखो जो लोचन प्रसाद पांडे थे ना, इनको हिंदी, छत्तीसगढ़ी, अंग्रेजी, उड़िया ये सब भाषाओं में अच्छी तरह से पकड़ती। इसके अलावा और भी भाषाओं को ये जानते थे। तो उड़िया भाषा में भी इनका अच्छा खासा दखल था और उड़िया भाषा में भी इन्होंने रचनाएं लिखी है, महानदी और कुसुम, ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है केयूर भूषण, यहाँ कुयूर भूषण हो गया है, माफ़ी चाहूँगा, यहाँ जो है ना ये ए की मात्रा होना था, यहाँ पर ऊ की मात्रा नहीं होना था, ए की मात्रा होना था, केयूर भूषण। तो केयूर भूषण द्वारा रचित रानी ब्राह्मण की दुर्दशा क्या है? तो जो केयूर भूषण है इनके द्वारा कोई रचना लिखी गई है रानी ब्राह्मण के दुर्दशा, तो ये किस क्या है, मतलब ये क्या है, कविता है, कहानी है, क्या है, ये आप लोगों को बताना है। तो ये एक निबंध है, ध्यान रखेंगे, क्या है ये, एक निबंध है, रानी ब्राह्मण के दुर्दशा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, छत्तीसगढ़ी भाषा में रचित प्रथम उपन्यास कौन सा है? तो इसमें ना थोड़ा सा मिस्टेक है, मतलब कि जो पीएससी है वो अलग अलग आंसर लिया है। एक बार हीरू के कहानी को लिया गया था शायद, जिसके रचनाकार बंसीधर पांडे जी हैं। उसके बाद मोगरा जो कि शिवशंकर शुक्ल जी द्वारा लिखा गया है, तो इसको भी जो है प्रथम उपन्यास माना गया है। तो आप लोग देखिएगा, वैसे तो हीरू के कहानी को माना जाता है प्रथम उपन्यास, और कहीं जगह पर शिवशंकर शुक्ल जी के मोंगरा को भी। शिवशंकर शुक्ल जी की ही दूसरी रचना है दियना के अंजूर, और ये जो है कुल के मरजात, ये केयूर भूषण जी द्वारा लिखा गया है। तो हीरू के कहानी अथवा मोंगरा ये छत्तीसगढ़ी में लिखा गया प्रथम उपन्यास था। रचनाकार के नाम भी मैंने बताया, आप लोग ध्यान में रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ी भाषा के प्रथम कवि किन्हें माना जाता है? तो छत्तीसगढ़ी भाषा के प्रथम कवि किसको माना जाता है ये आप लोगों को बताना है। तो नरसिंह दास वैष्णव जी को माना जाता है, ध्यान रखेंगे, नरसिंह दास वैष्णव। अच्छा, मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहूँगा कि हमारे छत्तीसगढ़ में जो अलग अलग जो विद्वान है ना, जिन्होंने इन पंडित सुंदरलाल शर्मा जी के ऊपर, नरसिंह दास वैष्णव जी के ऊपर, पंडित मुकुटधर पांडे जी के ऊपर, लोचन प्रसाद पांडे जी के ऊपर, इनके ऊपर रिसर्च किया है और उन्होंने जो है पीएचडी किया है इनके ऊपर। तो ऐसे बहुत सारे विद्वान हैं, जैसे कि विनय कुमार पाठक, डॉक्टर विनय कुमार पाठक। तो जो डॉक्टर विनय कुमार पाठक हैं उनके अनुसार नरसिंह दास वैष्णव छत्तीसगढ़ी भाषा के प्रथम कवि हैं। ये किनके अनुसार? डॉक्टर विनय कुमार पाठक जी के अनुसार। वहीं डॉक्टर नरेंद्र देव वर्मा। डॉक्टर नरेंद्र देव वर्मा पंडित सुंदरलाल शर्मा जी को छत्तीसगढ़ी भाषा के प्रथम कवि मानते हैं, ध्यान रखेंगे। उसके बाद नंद किशोर तिवारी, नंद किशोर तिवारी ये पंडित लोचन प्रसाद पांडे जी को छत्तीसगढ़ी भाषा का प्रथम उपन्यासकार मानते हैं। अब देखिए ये जो विद्वान थे ना, जैसे डॉक्टर नरेंद्र देव वर्मा हो या फिर विनय कुमार पाठक हो, तो इन्होंने काफ़ी सारे तर्क वितर्क दिए हैं इनके प्रथम कवि होने के लिए। तो आप पीएससी जो है कभी भी इनको आंसर ले सकता है। तो आप लोग तीनों को ध्यान रखेंगे, तीनों का नाम और इनको किन किन विद्वानों द्वारा प्रथम कवि माना गया है। हाँ, अगर इन तीनों का मतलब जैसे कि मैंने यहाँ पर पूछा है कि प्रथम कवि कौन है, अब यहाँ पर तीनों के नाम ही दे दिए हैं, तो ऐसे में जो है संभव है क्वेश्चन विलोपित हो जाए। बाकी ये तीनों का नाम जो है एक साथ नहीं दिया जाना चाहिए मेरे ख्याल से। तो तो हम लोग नरसिंह दास वैष्णव को मान लेते हैं, वैसे आपको पंडित सुंदरलाल शर्मा और लोचन प्रसाद पांडे को भी ध्यान में रखना है। आपसे ऐसे भी पूछा जा सकता है कि डॉक्टर विनय कुमार पाठक के अनुसार किसे छत्तीसगढ़ी का प्रथम कवि माना जा सक जाता है, तो इस टाइप से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, सुमेलित करने वाला क्वेश्चन है, देख लेते हैं। तो दिया है छत्तीसगढ़ी बोली व्याकरण और कोश, छत्तीसगढ़ी बोली और व्याकरण कोश, इसके रचनाकार हैं डॉक्टर क्रांति कुमार, बिल्कुल सही है, ये पहला वाला सही है। छत्तीसगढ़ी बोली व्याकरण और कोश, इसके रचनाकार हैं डॉक्टर क्रांति कुमार। उसके बाद दिया है छत्तीसगढ़ी बोली का भाषा शास्त्रीय अध्ययन शंकर शेष, ये भी सही है। उसके बाद दिया है छत्तीसगढ़ी भाषा का उद्विकास नरेंद्र देव वर्मा, डॉक्टर नरेंद्र देव वर्मा, ये भी सही है। छत्तीसगढ़ी हल्बी भतरी भाषाओं का वैज्ञानिक अध्ययन भालचंद्र राव तैलंगी, ये भी सही है। तो चारों ऑप्शन यहाँ पर सही है। ये जो है ना, जो पुस्तकें हैं, जो रचनाएं हैं, थोड़ा सा कठिन है पढ़ने में, याद करने में, लेकिन ये पांच या छह रचनाएं हैं, तो आप लोग इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा क्योंकि इससे भी प्रश्न पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर एक दो तीन चार आपका राइट आंसर होगा, आपका उत्तर होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रयोगवाद के जनक किन्हें माना जाता है? तो प्रयोगवाद के जनक किसको माना जाता है? तो गजानन माधव मुक्तिबोध को। किसको? गजानन माधव मुक्तिबोध जी को प्रयोगवाद के जनक के रूप में माना जाता है। प्रयोगवाद के जनक गजानन माधव मुक्तिबोध। अच्छा, यहाँ पर मैं आप लोगों को एक और जानकारी दे दूं कि ये जो बलदेव प्रसाद मिश्र हैं, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी और गजानन माधव मुक्तिबोध, तीनों का संबंध ना राजनांदगांव जिले से है और इन तीनों को लेकर के राजनांदगांव जिले में त्रिवेणी स्मारक का निर्माण किया गया है। ध्यान रखेंगे, पूछा गया है ये भी कि त्रिवेणी स्मारक कहाँ पर है, तो राजनांदगांव जिले में है और उसमें बलदेव प्रसाद मिश्र, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी और गजानन माधव मुक्तिबोध, इन तीनों की प्रतिमाओं को प्रदर्शित किया गया है। ये जो त्रिवेणी स्मारक, त्रिवेणी स्मारक जिस स्थान पर बनाया गया है वह एक संग्रहालय भी है, त्रिवेणी स्मारक संग्रहालय, ध्यान रखेंगे। और ये तीनों से संबंधित है, बलदेव प्रसाद मिश्र, गज पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी और गजानन माधव मुक्ति बोध। ध्यान रखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखते हैं जो कि इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन है। किसने महात्मा गांधी जी के द्वितीय छत्तीसगढ़ प्रवास से प्रभावित होकर गांधी मीमांसा की रचना की? तो ये भी काफी बार पूछा गया है। तो रामदास तिवारी, सॉरी रामदयाल तिवारी, रामदयाल तिवारी, इन्होंने महात्मा गांधी जी के छत्तीसगढ़ में द्वितीय प्रवास से प्रभावित होकर के गांधी मीमांसा नामक ग्रंथ की रचना की थी। महात्मा गांधी जी सन 1933 में दूसरी बार छत्तीसगढ़ आते हैं और इस बार उनका छत्तीसगढ़ आने का उद्देश्य क्या था? हरिजन उद्धार। तो जो क्या नाम रामदयाल तिवारी, ये जो है महात्मा गांधी जी से बहुत प्रभावित होते हैं और उनकी प्रशंसा में गांधी मीमांसा नामक ग्रंथ की रचना करते हैं। तो इसी के साथ आज का ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। आप लोग, आप लोगों ने, आप में से काफ़ी लोगों ने अनुरोध किया था कि इस टाइप का एक वीडियो बनाओ छत्तीसगढ़ के साहित्य और साहित्यकारों के ऊपर। तो आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप लोगों को वीडियो कैसा लगा, आपसे कितने क्वेश्चन सॉल्व हुए ये जरूर बताइएगा। और किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो या फिर मेरे द्वारा जो भी जानकारी दी गई उसमें आप लोगों को संशय लगता है तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा ताकि मैं उसको सॉल्व कर सकूं। वीडियो को जितना हो सके आप लोग शेयर कर दिया करिएगा और वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।